नमस्कार आज हम लोग क्लास नाइन के गनित का पहला चैक्टर नंबर सिस्टम यानि संख्या पदिती के बारे में सिखने वाले पहला जो संख्या समू हमारा आता है इस नंबर सिस्टम के अंतरगत वो है प्राकृत संख्या जिसे इंग्लिस में हम नैचरल नंबर करते हैं और इसका संख्या है इन से इसे दिनोट करते हैं इसका दूसरा नाम भी है एक हम लोग इसे गिंती की संख्याओं के रूट में भी जानते हैं तो हम सभी जानते हैं कि गिंती की संख्याएं कौन सी हैं ये सुरू होती है एक दो तीन चार डॉट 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 अर्थार प्राकर्ट संख्या के सुरुवार्थ होती है एक से और ये अनन्थ तक चलती है तो सबसे छोटी प्राकर्ट संख्या कौन सी हो गई एक अब इसके बाद हमारा दूसरा जो संख्या समूर है वो है पूर संख्या और इसे इंगलिस में हम कहते हैं होल नंबर और इसे हम डिनोट करते हैं डवलू से तो अभी हमने इससे पहले देखा प्राकर्ट संख्याएं शुरू होती है एक दो तेन, चार, डौट, डौट, डौट यानि एक से सुझ्णख्याएं प्राकर्ट संख्याएं अब एक से पहले क्या होगा तो एक से पहले हम यहाँ पर एक जीरो जोड़ देते हैं शुन्य तो अब प्राक्रिस संख्या में जब हम एक शुन्य लगा देते हैं इससे पुर्व में तो ये बन जाता है पूर्ण संख्या का संभू तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या कौन सी हुई शुन्य हुई अब जो तीसरा संख्या संभू हम ले रहे हैं वो है पूर्णांग और इसे इंग्लिस में हम कहते हैं इंटीजर्स और इसका संकेत है जड़ अभी हमने पूर्ण संख्या देखा शुन्य से शुरू होता है सुन्य एक, दो, तीन, चार, डॉट, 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 अब सुन्य से पहले क्या होगा तो माइनस वन, माइनस त्यू, माइनस त्री, डॉट, डॉट, डॉट तो हमने देखा, अभी तक फर से एक बार इसको दुराते हैं, सबसे पहला जो संख्या संख्या हमारा है, वो प्राकृत संख्याओं का संख्या है जिसे हम एन से डिनोट करते हैं और यह सुरू होता है एक से, एक, दो, तीन, चार और यह अनन तक चलती है दूसरा जो संख्या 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 का संख्या है, तो और इसे डिनोट करते हैं डबलू से और यह सुरू होता है सुन्ने से, अर्थाच सबसे छोटी पूर्ण संख्या है सुन्ने पूर्णांक में पूर्ण संख्याओं के साथ साथ यह रिनात्मक संख्याओं को जोड़ दिया जाता है अब इसमें हम देखते हैं कि इसमें तीन तरह की संख्याएं हो गई एक सुनने से पहले और एक सुनने के बाद पूर्णांक तो सुनने पहले जो यई रिनात्मक संख्याओं ऑन ये सुनने के बाद जो हैं इसे कहते हैं धानात्मक पुर्णांग तो अब बताएं कि यह शुनी क्या है अथ्वा धानात्मक पुर्णांग है आप इस पर देख रहे हैं कि हमने यह जो रेखा खीचा है यह जो अंडरलाइन किया है यह माइनस वन से इधर बाई उत्रब किया है और यह एक से दाइनी ओर किया है सुन्ने को हमने छोड़ दिया है क्यों क्योंकि शुन्न नरिनात्मक पुर्णांग है और ना धनात्मक पुर्णांग है इसे हम एक विसेश संख्या करते हैं यानि special number अब इसके बाद चौथा जो हमारा संख्या समूर है वो परिमे संख्याओं का है और इसे हम इंगलिस में कहते हैं rational number और इसे हम denote करते हैं या सुचित करते हैं क्यूँ से ये कैसी संख्याएं होती है ये वैसी संख्याएं होती है जिने हम P by Q के रूप में लिख सकते हैं पहले हम इसका उधारन देते हैं कौन सी संख्याएं होंगे ये एक बटा दो माइनस तीन बटा चार पाच बटा छे इस तरह की संख्याएं ये परिमे संख्याएं हैं तो इसमें क्या हम विशेस्ता देख रहे हैं अभी हमने कहा कि परिमे संख्याएं वैसी संख्याएं हैं जिने हम P by Q के रूप में लिख सकते हैं आई इसकी परिमे संख्याएं जो P by Q के रूप में लिखी जा सकती हो जहां P और Q ये क्या होंगे पुर्णांग होनी चाहिए और एक सर्थ है Q सुन्ने नहीं होना चाहिए तो हमने देखा कि परिमे संख्याएं किसे कहते हैं ये P by Q के रूप में होनी चाहिए जैसे यहां पर देखें एक बटा दो माइनस तीन बटा चार पांच बटा छे ये जो ऊपर वाला है इसे हम अंस करते हैं नीचे वाले को हर इंगलिस में कहें तो numerator और denominator लेकिन ये एक और हमें सर्थ लिखा है कि ये जो हर है वो शुन्ने नहीं होना चाहिए अब यहां पर एक प्रश्ण उखता है प्राया पूछा जाता है क्या सुन्ने परिमेश संख्या है तो आये देखते हैं शुन्ने को हम ऐसे में लिख सकते हैं सुन्ने बटा एक शुन्ने बटा दो या सुन्ने बटे एक हजार तो हम देख रहे हैं कि ये पी वाई क्यू के फॉर्म में है ये शुन्ने पी है और यहां पर वान जो है वो क्यू है यहां पर पी है शुन्ने और क्यू है दो तो इस तरह से हम कर सकते हैं कि ये शुन्ने भी परिमेश संख्या है अब एक और गुन हमने देखा एक और चीज़ देख रहे हैं कि सभी प्राकृत संख्याए सभी प्राकृत संख्याए पूर्ण संख्याए एवं पूर्णांक परिमेश संख्या है जितने भी प्राकृत संख्याए हैं पूर्ण संख्याए हैं एवं पूर्णांक हैं वो सभी परिमेश संख्याए होती है क्या इसका उल्टा भी सही है तो इसका विलोम या उल्टा क्या होगा क्या सभी परिमेश संख्याए प्राकृत संख्या होती हैं क्या सभी परिमेश संख्याए पूर्ण संख्या होती हैं क्या सभी परिमेश संख्याए पूर्णांक होती हैं नहीं यह सत्य नहीं है सम्तुल्य परीमे संख्या अर्थाथ इक्वेलेंट रैस्नल नंबर हम दोग देखते हैं कि एक बटा दो को हम दो बटा चार के रूप में भी लिख सकते हैं और इसी को हम चार बटा आठ के रूप में भी लिख सकते हैं तो ये दो बटा चार और चार बटा आठ ये एक बटा दो के सम्तुल्य कहलाती है अर्थाथ सम्तुल्य परीमे संख्याएं हैं अब है कि अगर हमें इस तरह का प्रस्न हो के सम्तुल परिमे संख्या निकालनी है जैसे तीन बटा दो के दो सम्तुल परिमे संख्या बताईए तीन बटा दो के दो सम्तुल परिमे संख्या बताईए तो किस तरह से हम इसका सम्तुल परिमे संख्या निकालेंगे इसके लिए हम क्या करते हैं तीन बटा दो हमने लिखा अब ये हर और अंस दुरुनों को हम समान संख्या से गुना करते हैं या भाग भी दे सकते हैं लेकिन यहाँ पर हम गुना करेंगे तो चलिए हम दो से गुना करते हैं जब हमने हर को 2 से गुणा किया तो अंस को भी करेंगे कग तीन बटा दो ब्रबाबर जब हम देखते हैं कि हम पाहले से जानते हैं कि अंस और हर को अगर समान संख्या से हम गुणा करते हैं तो उसके मान में कोई फरक नहीं पड़ेगा तो यह हो गया छे बटा चार तो तीन बटा दो का एक संतुल हमें मिल गया छे बटा चार इसी तरह से हम एक और निकाल सकते हैं इस बार हम तीन से गुना करते हैं हर को तीन से, अन्स को तीन से तो यह आ गया नौ बटा छे इस तरह से जितनी भी हम चाहे सम्तुल्य परिमेश संख्या निकाल सकते हैं अनंत सम्तुल्य परिमेश संख्या फोती है दो परिमेश संख्याओं के बीच की परिमेश संख्या प्राफ्ट करना आई ये कैसे करते हैं तो हम एक उदारन ले लेते हैं उदारण की साहता से समझते हैं प्रस्न ये है एक और दो के बीच ये चा है एक और दो के बीच तीन परिवे संख्या प्राप्त कीजिए इसे हम दो विधी से प्राप्त कर सकते हैं तो ये पहला विधी विधी एक यहां हम क्या करते हैं कि हमने उसत के बारे में पढ़ा है तो पहली परिवे संख्या हम क्या करेंगे ये क्या करेंगे एक और दो के बीच एक परिवे संख्या पहले हम एक निकालते हैं तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि एक और दो जिसके बीच हमें निकालना है इन दोनों को जोड कर दो से भाग दे देंगे वान प्लस टू बाइ टू हमने जोड दिया और इसको दो से भाग दे दिया दो से भाग इसलिए दे रहे हैं कि ये और सती कालते हैं तो ये हमारा गया तीन बटा दो तो एक तो हमें निकल गया एक तो हमारा परिवे संख्या निकल गया अब और दूसरा निकालेंगे तो दूसरा परिमे संख्या अब क्या करेंगे हम कि इस एक और इस तीन बटा दो के बीच की परिमे संख्या निकालते हैं तो ठीक यहीं विधी अपनाते हैं एक जोड तीन बटा दो और ये ये बटा दो तो आई इसे हल करते हैं तो ये लासा हो गया यानि ऐल्सियम दो तो ये हो जागा दो और ये तीन और ये बटा दो तो ये हो गया पाँच बटा दो और ये जो नीचे वला है ये यहाँ पर गुना हो जाएगा तो ये हमारा आगया पाँच बटे चार तो दूसरा परिमे संख्या भी हमारा निकल गया अब एक और निकलना है अब हम इस तीन बटा दो और इस पाँच बटा चार इसके बीच की परिमे संख्या निकाल लेते हैं तो फिर वही भी दिया अपनाते हैं तीन बटा दो जो और पाँच बटा चार और ये बटा दो तो यहां पर हमारा लसर क्या हो जा रहा है एल्सियम चार तो ये दो दूनी चार ये यहां पर छे हो जाएगा और यहां पर पाँच बटा दो तो ये हो गया इक ग्यारह बटा चार और ये दिशे दो है गुना दो तो यह हमारा आग्या 11 बटा आठ तो इस तरह से हमने एक और दो के बीच तीन परिमे संख्या निकाल लिए तीन बटा दो पांच बटा चार और 11 बटे आठ इस तरह से अगर हमें दिया होता कि चार परिमे संख्या निकाल लिए पांच परिमे संख्या निकाल लिए या और कुछ रहता तो इसी विधी से हम निकालते चले जाएंगे यह हमारा विधी एक हो गया विधी दो दूसरी विधी भी हम क्या करते हैं कि हमें तीन परिमे संख्या ग्यात करना है इन दोनों के बीच में एक और दो के बीच में तो हम एक और दो को चार के हर के रूप में व्यक्त करते हैं यह जितना विधी आ होता है इसमें एक जोड़ देते हैं यहां तीन परिमे संख्या निकाल ले थी तो तीन में एक जोड़े तो चार हो गई तो चार के हर के रूप में इसे हम व्यक्त करते हैं एक ब्राबर ये एक को हम एक बटा एक समझ सकते हैं तो इसे चार का हर हमें बनाना है तो यह हो जागा चार बटा चार और ठीक इसी तरह से दो को, तो ये है दो बटा, एक, और इसे चार के हर में हमें व्यक्ट करना है, तो इसे भी हमें चार से गुना करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा, आठ बटा, चार, तो हम देख रहे हैं, कि चार बटा, चार, इससे बड़ा हो जाएगा, पांच बटा, इससे बड़ा हो जाएगा, छे बटा, चार, और इससे बड़ा होगा, साथ बटे, चार, और इससे बड़ा होगा, आठ बटे, चार, तो अब हम देख रहे हैं कि 4 बटा 4 और ये 8 बटा 4 के बीच में ये 3 परिमेश संख्या है 5 बटा 4, 6 बटा 4, 7 बटा 4 लेकिन ये 4 बटा 4 है क्या ये तो एक को ही हमने इस तरह से व्यक्त किया था ना इसलिए 1 is less than 5 by 4, less than इसे अगर हम नियुंतम रूप में लगुंतम रूप में व्यक्त करें तो ये हो जाएगा 3 बटा 2 और ये 7 बटा 4 और ये फिर ये तो 2 है इसे फिर से पढ़ता हूँ ये 1 और 2 के बीच में जो हमें 3 परिमे संख्यानी मिल गई 5 बटे 4, 3 बटे 2 और 7 बटे 4 तो आईए इसे उतर में भी लिख देते हैं इसलिए एक और 2 के बीच तीन परिमे संख्यानी ये हो गई पांच बटा 4, 3 बटा 2, 7 बटे 4 तो क्या तीन ही परिमे संख्या इन दोनों के बीच में है या चार ही है या पांच ही है नए दो परिमे संख्याओं के बीच अनन्त परिमे संख्याए हो सकती है दो परिमे परिमे संख्याओं के बीच अनन्त परिमे संख्याए है होती है आईए कुछ मुख बिंदूओं को जाने सभी प्रकृत संख्याएं पून संख्याएं एवं पूना परिमे संख्याए होती है सबसे छोटी प्रकृत संख्या एक है सबसे छोटी पून संख्या शुन्य है शुन्य ना तो धनात्मक पुडांक है और ना रिनात्मक और दो परिमे संख्याओं के बीच अनंत परिमे संख्या होती है झाल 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 झाल